नमस्कार दोस्तों, examophobia के परफेक्ट सेवन साप्ताहिक समसामयिकी कार्यक्रम में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम लोग 23 नवंबर से 30 नवंबर 2020 तक का करंट अफेयर पर चर्चा करेंगे। तो आज का मुख्य मुद्दा है मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम हवाई अड्डा बनेगा उत्तर प्रदेश में। और आज की मुख्य खबरें हैं, पांच मुख्य खबरें हैं। अयोध्या हवाई अड्डा होगा अब मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम हवाई अड्डा। और दूसरा है मधुमक्खी पालन के लिए लागू होगा हनी एफपीओ कार्यक्रम। तीसरा है कारपोरेट या औद्योगिक घरानों को बैंकिंग लाइसेंस दिया जाएगा। चौथा है तमिलनाडु और पुडुचेरी के तट से टकराया चक्रवाती तूफान निवार। और पांचवा है असम के पूर्व मुख्यमंत्री तरुण गोगोई का निधन हो गया है। इसके साथ ही 50 प्लस एमसीक्यू पे भी चर्चा करेंगे, साथ ही उनके डिस्कशन पे भी चर्चा करेंगे। जो आने वाले काफ़ी सारे महत्वपूर्ण वनडे एग्जाम हैं उनके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है ये करंट अफेयर। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर पहला। क्वेश्चन नंबर पहला है, ईरान के उस परमाणु वैज्ञानिक का नाम क्या है जिनकी नवंबर 2020 में हत्या कर दी गई? तो उनका नाम जो है मोहसिन फखरीजादेह है। तो जो है ईरान की राजधानी तेहरान के बाहर एक सड़क पर शुक्रवार को एक रहस्यमयी हमले में देश के शीर्ष परमाणु वैज्ञानिक मोहसिन फखरीजादेह की हत्या कर दी गई। बी ऑप्शन यहाँ पे सही होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर दूसरा, फकीर चंद कोहली जिनका अभी हाल ही में निधन हो गया, निम्नलिखित में से किसके संस्थापक व प्रथम सीईओ थे? तो ये जो है टाटा कंसल्टेंसी सर्विस के सीईओ थे। भारतीय सूचना प्रौद्योगिकी जगत के जाने माने टाटा कंसल्टेंसी सर्विस के पहले मुख्य कार्यकारी अध्यक्ष फकीर चंद कोहली का पिछले गुरुवार को निधन हो गया। वह 96 ईयर के थे। टीसीएस ने कोहली के निधन की पुष्टि की है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तीसरा, हनी एफपीओ कार्यक्रम के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? पहला कथन है यह कार्यक्रम टाइफेड द्वारा आरंभ किया गया है। यह कथन बिल्कुल ही गलत है। नेक्स्ट है दूसरा, इस स्कीम का उद्देश्य बेरोजगार महिलाओं एवं जनजातीय आबादी में मधुमक्खी पालन को पेशा के रूप में बढ़ावा देना है। यह कथन सही है। तीसरा है पहला हनी एफपीओ मध्य प्रदेश के मुरैना में आरंभ किया गया है। यह भी सही है, यानी बी ऑप्शन सही है, दूसरा और तीसरा सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौथा, किस देश ने नवंबर 2020 में अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में ड्यूल सर्कुलेशन नीति की घोषणा की है? इसका सही जवाब है ए ऑप्शन, चीन ने ड्यूल सर्कुलेशन नीति की घोषणा की है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पांचवा, हुआ लोंग वन जो हाल ही में खबरों में रहा, हुआ लोंग वन जो हाल ही में खबरों में रहा क्या है? तो पांचवें का सही जवाब है डी आंसर, घरेलू स्तर पर विकसित चीन का प्रथम परमाणु संयंत्र। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्स, किस राज्य में एक क्रिकेट स्टेडियम को अर्जेंटीना के फुटबॉल खिलाड़ी मैराडोना का नाम दिया गया है? तो ये जो है पश्चिम बंगाल में बना है, जिस स्टेडियम का जो है नाम अर्जेंटीना के फुटबॉल खिलाड़ी मैराडोना के नाम पे रखा गया। कोलकाता के पास कदमगाछी स्थित एक क्रिकेट स्टेडियम का नाम अर्जेंटीना के महान फुटबॉलर डियागो माराडोना पर रखा गया है। अगला क्वेश्चन नंबर सातवां, नवंबर 2020 में किस देश के साथ भारत ने पर्यावरण सुरक्षा एवं जैव विविधता संरक्षण के क्षेत्र में सहयोग हेतु एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं? तो भारत ने जो है फिनलैंड के साथ में इस एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं। कब किए हैं? 26 नवंबर 2020 को पर्यावरण और जैव विविधता संरक्षण के क्षेत्र में द्विपक्षीय सहयोग विकसित करने के लिए एक समझौता किया गया है। यह एमओयू भारत और फिनलैंड के बीच साझेदारी और समर्थन को आगे बढ़ाने का एक मंच है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आठवां, उत्तर प्रदेश सरकार ने अयोध्या हवाई अड्डे का नाम बदलकर क्या रखने का प्रस्ताव किया है? तो इसका सही जवाब है डी आंसर, मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम हवाई अड्डा अब कहलाएगा अयोध्या हवाई अड्डा। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ की अध्यक्षता में पिछले मंगलवार को हुई राज्य कैबिनेट की बैठक में अयोध्या हवाई अड्डे का नाम बदलने के प्रस्ताव पर मुहर लग गई है। प्रस्ताव में इस एयरपोर्ट का नाम बदलकर मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम हवाई अड्डा करने की सिफारिश की गई है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नौ, कोयला से बिजली उत्पन्न करने वाला पहला अरब खाड़ी देश कौन सा है? तो इसका सही जवाब है बी आंसर, संयुक्त अरब अमीरात। कोयले से बिजली बनाने वाला पहला अरब देश संयुक्त अरब अमीरात हाल ही में कोयले से बिजली बनाने वाला पहला और संभवतः अंतिम अरब देश बन गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर दसवां, इंट-, इंटरनेट ऑफ थिंग्स समर्थित स्मार्ट बैगेज ट्रॉली आरंभ करने वाला देश का पहला अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कौन सा है? तो इसका सही जवाब है सी आंसर, हैदराबाद अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा हैदराबाद में। जीएमआर की नेतृत्व में हैदराबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट ने इंटरनेट ऑफ थिंग्स आईओटी अनुकूलित स्मार्ट बैगेज ट्रॉलीज की शुरुआत की है, जो भारत के डिजिटल इंडिया कार्यक्रम के अनुरूप है। यह हवाई अड्डे पर वास्तविक समय में यात्रियों के लिए सामान की उपलब्धता और रखरखाव के लिए आईओटी को तैनात करने वाला देश का पहला हवाई अड्डा बन गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इलेवन, किस टाइगर रिजर्व को 10 वर्ष के लक्ष्य के बजाय 4 वर्षों में ही बाघ की संख्या दोगुना करने हेतु टी एक्स टू नामक पहला अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो उसे जो है टाइगर रिजर्व का नाम जो है पीलीभीत टाइगर रिजर्व है। सी आंसर सही है यहाँ पे।
उत्तर प्रदेश के पीलीभीत टाइगर रिजर्व पीटीआर और राज्य वन विभाग ने 10 साल की जगह 4 साल में ही बाघों की आबादी दोगुनी करने का पहली बार रिकॉर्ड बनाया है। इसके लिए उन्हें अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार टी एक्स टू मिला है। देश की 13 टाइगर रेंज में से ये पुरस्कार पाने वाला पीटीआर पहला टाइगर रेंज है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, किस फिल्म को विदेशी भाषा श्रेणी में तिरानवे ऑस्कर पुरस्कार के लिए नामित किया गया है? तो उस फिल्म का नाम जो है साउथ जल्लीकट्टू है। मलयालम फिल्म जल्लीकट्टू को तिरानवे ऑस्कर अवार्ड में एंट्री मिल गई है, जो भारत की ओर से मलयालम फिल्म जल्लीकट्टू को तिरानवे ऑस्कर अवार्ड के लिए नॉमिनेट किया गया है। जल्लीकट्टू को best international feature film category के लिए चुना गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तेरह है, नवंबर 2020 के अंतिम सप्ताह में मुंबई तटों पर देखे गए नीले ज्वार ब्लू टाइड का क्या कारण था? तो इसका मुख्य कारण था समुद्री वनस्पति या जैव प्रदीप्ति। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौदह है, नवंबर 2020 में किनके लिए गुजरात में गरिमा गृह का उद्घाटन किया गया? तो ये जो है ट्रांसजेंडरों के लिए गरिमा गृह का उद्घाटन किया गया। सी आंसर सही है। अगला है क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, पंद्रह जनवरी 2021 से किस प्रकार के संचार पर जीरो लगाना अनिवार्य किया गया है? लैंडलाइन से मोबाइल पर कॉल करने पर जीरो लगाना अनिवार्य हो गया है पंद्रह जनवरी 2021 से। अगला है क्वेश्चन नंबर सोलह, निम्नलिखित में से किसके द्वारा सहकार प्रज्ञा नामक प्रशिक्षण मॉड्यूल आरंभ किया गया है? तो ये जो है एनसीडीसी के द्वारा जो है सहकार प्रज्ञा नामक प्रशिक्षण मॉड्यूल आरंभ किया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सत्रह, भारतीय नौसेना ने किस देश से लीज पर खरीदे गए दो M Q nine B Sea Guardian नामक ड्रोन को शामिल किया है? तो ये जो है यूएसए से खरीदे गए हैं। भारतीय नौसेना ने अमेरिका से दो M Q nine B Sea Guardian unmanned aerial vehicles यानी यूएवी लीज पर लिए हैं। कहा जा रहा है कि इससे भारतीय नौसेना को इंटेलिजेंस और निगरानी में बल मिलेगा। अगला क्वेश्चन नंबर अठारह, निम्नलिखित में से किसने ऑनलाइन मानव संसाधन प्रबंधन प्रणाली लॉन्च किया है? तो जो है भारतीय रेलवे ने ऑनलाइन मानव संसाधन प्रबंधन प्रणाली लॉन्च किया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर उन्नीस, नवंबर 2020 से महिलाओं के लिए सैनिटरी उत्पाद निःशुल्क करने वाला विश्व का पहला देश कौन सा है? उन्नीस नंबर का सही जवाब है सी आंसर स्कॉटलैंड।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 20, नवंबर 2020 में भारत ने किस देश में शहतूत बांध के निर्माण पर एक समझौता पर हस्ताक्षर किए हैं? तो शहतूत बांध के निर्माण पर किस देश के साथ समझौता किया भारत ने? तो अफगानिस्तान के साथ। डी आंसर सही है। अगला है क्वेश्चन नंबर 21, किस वरुणास्त्र के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? यह propels anti submarine heavy weight torpedo है। दूसरा है इसका निर्माण भारत डायनामिक्स लिमिटेड ने किया है, ये भी सही है, ये भी सही है। इसे भारतीय नौसेना के लिए तैयार किया गया है, ये भी सही है, यानी डी ऑप्शन सही है। उपयुक्त सभी कथन सत्य हैं। अगला है क्वेश्चन नंबर 22, भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा गठित किस कमेटी ने बड़े कॉरपोरेट और औद्योगिक घरानों को बैंकिंग लाइसेंस देने की सिफारिश की है? तो उस कमेटी का नाम पी के मोहंती कमेटी है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 23, किस संगठन या सेवा को उमंग ऐप प्लेटिनम पार्टनर पुरस्कार प्रदान किया गया है? 23 नंबर का सही जवाब है डी, ईपीएफओ को जो है उमंग ऐप प्लेटिनम पार्टनर पुरस्कार प्रदान किया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 24, किस राज्य कैबिनेट ने नवंबर 2020 में विधि विरुद्ध धर्मांतर रोक विधेयक 2020 संबंध अध्यादेश जारी करने को मंजूरी दे दी है? तो उत्तर प्रदेश की जो है राज्यपाल आनंदीबेन पटेल ने उत्तर प्रदेश के कैबिनेट द्वारा पास जो है विधि विरुद्ध धर्मांतर रोक विधेयक 2020 को मंजूरी दे दी है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 25, निम्नलिखित में से किसने आनंदा नाम से अपना पहला डिजिटल आवेदन प्रारंभ किया है? तो आनंदा नाम से अपना पहला डिजिटल आवेदन जो है भारतीय जीवन बीमा निगम ने प्रस्तुत किया है। ए ऑप्शन सही है। कब किया है? 19 नवंबर 2020 को। इसका मुख्य उद्देश्य भारतीय जीवन बीमा उद्योग में एजेंटों के लिए पहला डिजिटल एप्लीकेशन आनंदा लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 26, नवंबर 2020 में निम्नलिखित में से किसे 8 वर्षों के पश्चात राष्ट्रीय खेल फेडरेशन का दर्जा फिर से प्रदान कर दिया गया है? तो ये जो है भारतीय तीरंदाजी एसोसिएशन को राष्ट्रीय खेल फेडरेशन का दर्जा फिर से प्रदान किया गया है। कितने वर्षों बाद? 8 वर्षों बाद। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 27, ग्रेग बार्कले जिन्हें अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद का स्वतंत्र अध्यक्ष नियुक्त किया गया है, किस देश के हैं? तो 27 का सही जवाब है सी आंसर, वे जो है न्यूजीलैंड के हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 28, हाल ही में समाचार में वर्णित पांगडा गांव कहाँ स्थित है? हाल ही में समाचार में वर्णित पांगडा गांव कहाँ स्थित है? तो ये जो है चीन और भूटान के बीच विवादित क्षेत्र पर स्थित है। बी ऑप्शन सही है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर उनतीस, गंगा एक्सप्रेसवे के बारे में कौन सा कथन सत्य है? पहला कथन है यह गाजियाबाद एवं प्रयागराज को छोड़ेगी, ये कथन सही है, ये कथन गलत है। नेक्स्ट है यह एन एच दो सौ पैंतीस से आरंभ होगी तथा एन एच तीन सौ तीस में समाप्त होगी, यह सही है। अगला है यह उत्तर प्रदेश के बारह जिलों से होकर गुजरेगी, ये भी सही है, यानी बी ऑप्शन सही है, दूसरा और तीसरा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तीस, हाल ही में आरंभ की गई अटल एकेडमी का उद्देश्य क्या है? तो इसका मुख्य उद्देश्य उच्चतर शिक्षण संस्थानों के शिक्षकों को प्रशिक्षण देना, डी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इकतीस, किस राज्य ने टैक्सी एवं ऑटो रिक्शा में महिलाओं एवं बच्चों की सुरक्षा के लिए अभ्यम नामक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? तो ये जो है मोबाइल ऐप जो है आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री वाई एस जगनमोहन रेड्डी ने आरंभ किया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बत्तीस, किस देश ने चक्रवात निवार का नामकरण किया था? तो इसका सही जवाब है सी आंसर, ईरान ने। इस तूफान का नाम ईरान की ओर से सुझाया गया है। यह 2020 में उत्तर हिंद महासागर से उठे चक्रवातों के लिए जारी नामों की सूची से इस्तेमाल किया गया है। यह अब तक का तीसरा नाम है। चक्रवाती तूफान निवार 2 दिसंबर को तमिलनाडु और पुडुचेरी के तट से टकराया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तैंतीस, निम्नलिखित में से कौन से मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़ को यूएसएफडीए ने कोविड नाइन्टीन इलाज के लिए आपात स्थिति उपयोग की अनुमति दे दी है? तो इसका सही जवाब है बी ऑप्शन, कैसिरिविमैब एंड इंडेविमैब नामक दो जो है एंटीबॉडीज़ को कोविड नाइन्टीन के इमरजेंसी स्थिति पे उपयोग करने की इजाज़त दे दी गई है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, किस जगह पर प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय चेरी ब्लॉसम महोत्सव का आयोजन किया जाता है? तो ये जो है शिलोंग में किया जाता है, ये आंसर सही है। ये जो है चौथा संस्करण था, शिलोंग मेघालय में मनाया गया। ये त्यौहार तेरह से सोलह नवंबर दो हज़ार उन्नीस से मनाया गया। दो हज़ार उन्नीस त्यौहार पहली बार भारत और दक्षिण कोरिया द्वारा संयुक्त रूप से मनाया गया। इस त्यौहार में हिमालयी चेरी ब्लॉसम की अनोखी शरद ऋतु की झलक देखी गई। अगला क्वेश्चन नंबर पैंतीस, किस देश में देश का पहला काई उद्यान मॉस गार्डन का उद्घाटन किया गया? तो ये जो है उत्तराखंड के नैनीताल में देश के पहले काई उद्यान का उद्घाटन किया गया। उत्तराखंड के नैनीताल में विकसित देश का पहला मॉस गार्डन उत्तराखंड में नैनीताल जिले के खुरपाताल में भारत का पहला मॉस गार्डन विकसित किया गया है। कहाँ? खुरपाताल में। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छत्तीस, एक लाख ट्विटर फॉलोअर्स की उपलब्धि हासिल करने वाला दुनिया का पहला केंद्रीय बैंक कौन बन गया है?
तो ये जो है भारतीय रिजर्व बैंक बना है, बी आंसर सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सैंतीस, नवंबर 2020 में किस राज्य ने राज्य पुलिस अधिनियम में धारा 118 ए को जोड़ने के लिए एक अध्यादेश लाया था जिसे अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर आघात की संज्ञा दी गई है? तो ये जो है केरल सरकार ने लेके आया पुलिस व्यवस्था को मजबूत करने के उद्देश्य से। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अड़तीस, the battle of belonging पुस्तक का लेखक कौन है? अड़तीस नंबर, तो इसका सही जवाब है सी आंसर शशि थरूर। अगला है क्वेश्चन नंबर उनतालीस, नवंबर 2020 में किस देश ने पहली बार नेगेटिव यील्ड डेप्ट बेचा जिसकी पूरे यूरोप के निवेशकों में भारी मांग देखी गई? उनतालीस नंबर का सही जवाब है चीन ने। नेक्स्ट है चालीस नंबर, सिटमेक्स ट्वेंटी के बारे में कौन से कथन सही है? यह भारत, श्रीलंका और थाईलैंड के बीच आयोजित त्रिपक्षीय समुद्री अभ्यास का दूसरा संस्करण है। तो यहाँ पे जो है श्रीलंका नहीं होगा, यहाँ पे सिंगापुर होगा, तो ये कथन गलत है। दूसरा है यह अंडमान सागर में आयोजित किया जाएगा, ये भी सही है। यह नवंबर 2020 में आयोजित किया गया था, ये भी सही है, यानी बी आंसर सही है, दूसरा और तीसरा कथन सत्य है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इकतालीस, तरुण गोगोई जिनका हाल ही में निधन हो गया, असम के मुख्यमंत्री कब से कब तक रहे हैं? तो ये जो है 2001 से 16 के बीच में असम के मुख्यमंत्री रहे हैं, ए आंसर सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बयालीस, हाल ही में समाचार में उल्लिखित कच्छल द्वीप कहाँ स्थित है? बयालीस नंबर, तो ये जो है अंडमान निकोबार में स्थित है, डी आंसर सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तैंतालीस, नवंबर 2020 में ऑयल इंडिया लिमिटेड द्वारा सीस्मिक सर्वेक्षण अभियान का शुभारंभ कहाँ किया गया? तैंतालीस नंबर, तो इसका सही जवाब है बी आंसर, महानदी बेसिन में किया गया। अगला है क्वेश्चन नंबर चौवालीस, किस राज्य में जैव उद्दीप्त यानी बायोल्यूमिनेसेंट मशरूम की खोज की गई? तो चौवालीस नंबर का सही जवाब है मेघालय, डी आंसर सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, नवंबर 2020 में पाकिस्तान के स्वात जिला में किस काल का विष्णु मंदिर प्राप्त हुआ है? तो ये जो है हिंदू शाही काल का जो है विष्णु मंदिर प्राप्त हुआ है, बी आंसर सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छियालीस, नवंबर 2020 में किस राज्य ने ऑनलाइन गेमिंग को प्रतिबंध लगाने के लिए अध्यादेश जारी किया है? तो ये जो है तमिलनाडु में जारी किया गया है अध्यादेश, जिससे ऑनलाइन गेमिंग पर प्रतिबंध लगाया जा सके, सी आंसर सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, इच्छा बांध परियोजना जो हाल ही में चर्चा में थी किस नदी पर प्रस्तावित है? तो ये जो है खरकई नदी पर प्रस्तावित है और ये जो है झारखंड और उड़ीसा के मध्य है। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन और जो है उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक दोनों ने मिलकर इस परियोजना को शुरू किया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, मत्स्य क्षेत्र में भूअब्द राज्यों में किस राज्य को सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाला राज्य का पुरस्कार प्रदान किया गया है?
तो ये पुरस्कार जो है उत्तर प्रदेश को प्राप्त हुआ। डी आंसर सही है। कब प्राप्त हुआ? 21 नवंबर 2020 को। उस दिन विश्व मत्स्य दिवस था। उसके अवसर पर ही उत्तर प्रदेश को अंतर्देशीय मत्स्य पालन क्षेत्र में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाला राज्य के रूप में पुरस्कृत किया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर उनचास, किस राज्य ने वन्यजीव संघर्ष में मारे गए लोगों के आश्रितों को सरकारी नौकरी देने की घोषणा की है? तो यह है पश्चिम बंगाल की ममता सरकार ने इसकी घोषणा की है सरकारी नौकरी देने की। अगला है क्वेश्चन नंबर पचास, लक्ष्मी विलास बैंक किस देश की भारतीय इकाई वाला डीबीएस बैंक में विलय किया जाएगा? तो ये जो है डी आंसर सही है, सिंगापुर। कर्ज संकट में फंसने के बाद पिछले शुक्रवार को अंततः इस बैंक का अस्तित्व समाप्त हो गया। सिंगापुर के डीबीएस बैंक की भारतीय इकाई डीबीएस इंडिया के साथ लक्ष्मी विलास बैंक का विलय हो गया।
अरे भैया सुनो सुनो, हाँ तुम्ही से कह रहे हैं, अब यहाँ तक आ ही गए हैं तो मतलब वीडियो अच्छी लगी है, और वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करना शर्माना कैसा। तो हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।